नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों, उत्तराखंड में जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती चल रही है, उसमें एन एस का जो अभी तक लास्ट जो केस चला है, वो 16 दिसंबर को चला है। इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। तो फ़िलहाल मैं इसके बारे में पूरी रिसर्च कर रहा था, इस वजह से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई थी। फ़िलहाल मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि लगातार दूसरे तीसरे राउंड की काउंसलिंग चल रही है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में। तो क्योंकि अभी कैंडिडेट्स चिंतित होंगे कि उनका अभी होने वाला क्या है तो आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। देखिए 16 तारीख को इसकी सुनवाई हुई है और 16 तारीख को जो रीजनल डायरेक्टर हैं यहाँ एनसीटी के, उनको इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उनसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए। जैसे कि जज साहब ने पूछा, जो एन एस डी का जो कोर्स है वो प्राइमरी टीचर्स के लिए वैलिड है या नहीं है उत्तराखंड में। तो क्योंकि भर्ती प्रक्रिया चल रही है और ये क्वेश्चन जो है काफ़ी लटका हुआ था, क्योंकि दो साल का जो वैलिडिटी के लिए पूछ रहे थे कैंडिडेट की ये जो कोर्स है एटीन मंथ्स का है, ये क्वेश्चन पहले हुआ था रेज, तो वो सॉल्व हो चुका है। अभी दो साल का इसको मान चुकी है गवर्नमेंट यहाँ। अब फाइनली था एनसीटी के जो डायरेक्टर हैं, रीजनल डायरेक्टर, उनसे पूछना, और उन्होंने लिखित में और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू भी अपना जवाब दे दिया है, जो कि आप इसमें देख भी रहे होंगे कि एनसीटी ने माना है कि जो कोर्स है वो असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए बिल्कुल वैलिड है। ठीक है, अब लास्ट में उन्होंने बोल दिया है कि अभी इसके बाद रीजनल डायरेक्टर को नहीं बुलाया जाएगा, यानी कि जो जज साहब हैं बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं उनके जो क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, और एक बात और बता दूं कि इसकी नेक्स्ट डेट भी मिली है तीस दिसंबर की। तो तीस दिसंबर को इसकी फाइनल आर्ग्यूमेंट की डेट है। फाइनल आर्ग्यूमेंट का मतलब ये है दोस्तों कि तीस तारीख को जो उत्तराखंड जो गवर्नमेंट है यहाँ पे, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा इधर से शिक्षा विभाग से कि इस भर्ती प्रक्रिया में एन एस को क्यों नहीं लिया गया है, क्योंकि फ़िलहाल कोई रोड़ा है नहीं इसमें, न जजमेंट में कोई क्लैरिफिकेशन था। एक सितंबर को जो सुनवाई हुई थी फ्रेंड्स, उसमें एन एस डी का जजमेंट अभी पेंडिंग था। तो जब पेंडिंग रहता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको आउट कर दो। ठीक है, तो फ़िलहाल ये तो हुई एन एस डी की बात। अभी तीस तारीख को पूछा जाएगा, आर्गूमेंट किया जाएगा। आ, आपको ये भी पता होगा कि जो जज साहब हैं वो भी रिटायर होने वाले हैं, जो चौहान राघवेंद्र सिंह चौहान जी हैं वो रिटायर होने वाले हैं बाईस तेईस तारीख को, और उसके बाद नए जज साहब आएंगे। तो पॉसिबिलिटी है कि तीस तारीख को इसका जजमेंट आए। ठीक है, होना तो यही चाहिए, क्योंकि अभी कोई प्रॉब्लम रह नहीं गई है। दो साल वाला जो मामला था वो भी हो चुका है। ठीक है, और एनसीटी से भी जवाब मिल चुका है, तो फाइनली इससे सारे रोड़े हट चुके हैं।
लगभग 10-11 इसकी हियरिंग हो चुकी है, आपने देखा होगा लास्ट ईयर फरवरी से लगभग ये केस चल रहा है और पूरा एक साल होने वाला है। और केस के पीछे जो लड़ रहे हैं असल में जो योद्धा हैं नंदन सिंह बोरा, वो काबिल तारीफ़ हैं। उन्होंने काफ़ी मेहनत करी है इस केस में और अभी इस केस में इन्होंने फाइनली सारे रोड़े हटा दिए हैं। तो लगभग एक जान फूक दी है उसने उन्होंने इस केस में। और इसके अलावा आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ कि लगभग तेईस सौ के करीब पोस्ट थी, तेईस सौ कुछ पोस्ट हैं, उसमें से लगभग फ़िलहाल 600 ही अभी तक भर पाई हैं काउंसलिंग के द्वारा। हालांकि दूसरे तीसरे राउंड की काउंसलिंग चल रही है, लेकिन प्रोसेस काफ़ी स्लो है। लगातार जो डाइट डीएलएड के कैंडिडेट्स हैं उनके ही नाम आ रहे हैं। हालांकि काफ़ी नियुक्ति ले चुके हैं अलग अलग डिस्ट्रिक्टों में, लेकिन वही प्रक्रिया है क्योंकि हर कैंडिडेट कहीं से भी भर सकता था, तो ऑब्वियसली नाम तो उसके आएंगे ही। फिर उसको थोड़ा टाइम भी दिया जाता है ज्वाइनिंग के लिए पंद्रह पंद्रह दिन का। जब वो वहाँ अवेलेबल नहीं होगा तो ही फिर दोबारा काउंसलिंग होगी। तो इस प्रक्रिया में बहुत टाइम लग जाता है। आप ऐसे समझ के चलिए कि दो तीन महीने और जाएंगे इस काउंसलिंग में, ठीक है। तो अभी भी बहुत सारी पोस्ट वैकेंट हैं। डेफिनेटली एन जो डी है वो इसमें जीतने वाला है। तीस तारीख को होप करते हैं इसका फाइनल डिसीजन आ जाए, ठीक है। और जितने भी कैंडिडेट्स का इसमें नाम आया है लगभग सारे के सारे कैंडिडेट्स का होगा, क्योंकि वैकेंसी पूरी अभी भी उतनी बनी हुई है, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट परेशान भी हो रहे थे। मैंने देखा कि भर्ती की लगातार काउंसलिंग निकलती रही है और डेट आ रही है डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से, तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए वो भी परेशान हो रहे हैं। लेकिन आप ऐसा समझ के चलिए फ्रेंड्स कि न्यू ईयर लगभग जो आने वाला अभी नया साल है उसमें आप लोगों को कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। और लगातार जो इसके अध्यक्ष हैं बोरा जी और बाकी जो टीम है लगातार प्रयास कर रही है। जहाँ तक मुझे पता चला है लगातार विभाग से भी वो जानकारी ले रहे हैं, वकीलों से जानकारी ले रहे हैं। तो समझिए बिल्कुल इसमें अब कोई रोड़ा रह नहीं गया है। एक बात और बता दूं कि फ़िलहाल जो बीएड के कैंडिडेट हैं जिन्होंने सीटेट पास किया था वन ईयर बीएड वाले 2012 से 2018 के बीच, तो आपको पता है कि उन पे भी स्टे लग चुका है फ़िलहाल, क्योंकि जजमेंट आया नहीं है। तो लगभग वो जो कैंडिडेट हैं समझिए बाहर ही हैं 2018 तक के। 2018 के जो फर्स्ट वाले हैं सीटेट, सेकंड 2018 सेकंड जो सीटेट है वहाँ से अभी तक के जितने भी सीटेट हैं सारे वैलिड हैं, ठीक है। तो वहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है। इसके अलावा जो यूटेट के कैंडिडेट हैं 2015 से 2017 के बीच में यूटेट, वो उनके लिए भी प्रॉब्लम होगी, ठीक है। आ, बाकी जितने भी कैंडिडेट हैं चाहे वो कोई भी हो, वो अपने को सेफ समझिए। और definitely N I S D El Ed जो है इस लड़ाई में जीत रहा है। तीस तारीख को फाइनल जजमेंट के लिए होप करते हैं। और इसी तरीके से आप लोग अपने अध्यक्ष का साथ दीजिए और best of luck to all of you. Thank you.